Gyanyagya में आपका स्वागत है। Gyanyagya की नई वीडियोस की जानकारी के लिए वीडियो के नाम के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन की सहायता से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें और उसे अन्य लोगों के साथ शेयर करें। Windows 10 के इस अध्याय में आज आप सीखेंगे Mail App का उपयोग करना। Mail App को ओपन करने के लिए हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, फिर लाइफ एट अ ग्लांस में Mail App पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपकी स्क्रीन पर ये पेज ओपन होगा और ऐड अकाउंट पर क्लिक करने पर ये विंडो ओपन होगी। पर चूँकि हम इस ऐप का इस्तेमाल पहले भी कर चुके हैं, इसलिए हमारी स्क्रीन पर यह पेज ओपन हुआ है। और अब अगर हमको ऐड अकाउंट पर जाना है तो उसके लिए हमको पहले सेटिंग्स पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर ये मैनेज अकाउंट्स का जो ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ ऐड अकाउंट पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, ये वाली विंडो ओपन हो गई है। अब इसके आगे की प्रोसेस, चाहे आप पहली बार ऐप का इस्तेमाल करें या पुनः उसका इस्तेमाल कर रहे हो, प्रोसेस सेम ही रहती है। अब यहाँ पर हमारे पास अलग-अलग ऑप्शंस हैं। हमारा अकाउंट इनमें से जिस पर भी बना हुआ हो, हम वो अकाउंट सिलेक्ट कर सकते हैं। हमारा अकाउंट जीमेल पर बना हुआ है, इसलिए हम गूगल सिलेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी डालकर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर पासवर्ड डालकर साइन इन पर क्लिक करें। अब यहाँ पर नीचे अलाउ पर क्लिक कर दें। अब हमारा मेल अकाउंट सेटअप हो गया है। अब हम डन पर क्लिक कर देंगे। हम चूँकि इस ऐप का इस्तेमाल पहले ही कर चुके हैं, इसलिए आपको ये विंडो नजर आ रही है, पर अगर आप पहली बार इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे होंगे तो डन पर क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज ओपन होगा। और अब जब आप रेडी टू गो पर क्लिक करेंगे तब आपका Mail App ओपन हो जाएगा। अगर आपको और अकाउंट्स ऐड करना हो तो आप यहाँ अकाउंट्स पर क्लिक करके ये राइट हैंड साइड पर ऐड अकाउंट वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करके पूरी प्रक्रिया जो अभी हमने बताई वापस दोहरा लें। अब इस ऐप के जरिए हम अपने मेल्स चेक कर सकते हैं। अगर मेल भेजना हो तो उसके लिए न्यू मेल पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, ये विंडो ओपन हो गई है। इसमें आप जिसे मेल करना चाहते हैं उसका ईमेल आईडी टू में टाइप करें, उसके बाद सब्जेक्ट टाइप कर दें। अब यहाँ पर आप मैसेज टाइप कर दें। मैसेज टाइप करने के लिए जो आ, भाषा आपको चुननी है वो आप चुन सकते हैं ऑप्शंस में जा कर के। ये यहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेजेस दी हुई हैं, वो आप चुन लें।
यहाँ हम इंग्लिश ही चुन रहे हैं। जो भी मैसेज आपने टाइप किया हो उसको अगर आप फॉर्मेट करना चाहते हैं तो ऊपर, सबसे ऊपर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलता है। इसमें आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन इन सारे ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि आप एमएस वर्ड में करते हैं। अगर आप मैसेज के साथ कोई फ़ाइल अटैच करना चाहते हैं तो उसके लिए इंसर्ट वाले टैब में जाएँ। यहाँ पर सबसे पहले आपको अटैच वाला ऑप्शन मिलता है। इसकी मदद से आप फ़ाइल अटैच कर सकते हैं। इसके अलावा कोई टेबल, पिक्चर इत्यादि भी आप भेज सकते हैं। अगर आपको कोई लिंक भेजनी है तो आप लिंक भी भेज सकते हैं। पूरा मेल ड्राफ्ट हो जाने के बाद आप सेंड पर क्लिक कर दें। अब अगर हमको इसको क्लोज करना हो तो हम इसे डायरेक्टली भी यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। ये देखिए क्लोज हो गया है और अब हम जब इसे खोलेंगे तो ये देखिए हमारा ईमेल आईडी डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। मतलब हमें बार बार जीमेल अकाउंट में लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि हमें सेटिंग्स में कुछ बदलाव करना है तो उसके लिए हम अकाउंट्स पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ अपने ईमेल आईडी पर क्लिक करेंगे। ये जीमेल अकाउंट सेटिंग का पेज ओपन हो गया है। अब इसमें हम अकाउंट का नाम बदलकर अपना नाम भी डाल सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप अपने ईमेल अकाउंट से संबंधित बदलाव कर सकते हैं। और सबसे आखिरी ऑप्शन है डिलीट अकाउंट। इसकी सहायता से आप Mail App पर से अपना अकाउंट डिलीट कर सकते हैं। आइए ये करके देखते हैं। डिलीट अकाउंट पर क्लिक करेंगे और अब डिलीट पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए, इस ऐप पर से आपका ईमेल आईडी चला गया है।
यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो YouTube पर इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।